हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रूपाली और आप सभी का स्वागत है Roopali's Kitchen में। तो दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लेकर आई हूँ Orange Cake की रेसिपी। ये बहुत ही Delecious, यमी और बहुत ही सॉफ्ट Cake बनके तैयार हुआ था। तो चलिए इसकी रेसिपी हम लोग चेक कर लेते हैं। और वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी में। तो इसके लिए मैंने लिए थे तीन एग के वाइट्स, एग वाइट्स लिए थे। तो एग योक को मैंने अलग कर दिया था। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, एग वाइट को बीट करना है और उसे फ्लफ़ी बनाना है। तो यहाँ पे मैं एग वाइट को बीट कर रही हूँ, हाई स्पीड में बीट कर रही हूँ। और एक कप मैंने शुगर ली थी जिसे हम धीरे-धीरे करके मिलाएंगे, एक बार में सारी शुगर नहीं डालेंगे। एक मैंने तीन पार्ट में शुगर को डाल के उसको बीट किया था। तो यहाँ पे हमें इसमें जो है, अ, जो पीक्स होते हैं वो नहीं चाहिए, तो हमें थोड़ा सा लिक्विड ही चाहिए था। मैंने इसको बहुत ज़्यादा बीट नहीं किया था। अब हम लेंगे egg white, sorry egg yellow वाला पार्ट। तो यहाँ पे मैंने लिया है अनसॉल्टेड बटर, जो कि अनसॉल्टेड है, सॉरी <laughs> अनसॉल्टेड बटर। अब हम egg white, sorry egg yolk और एग बटर को जो है मिक्स करके उसको सॉफ्ट कर लेंगे। उसका जब आप फेंटेंगे तो इसका कलर थोड़ा सा पेल टाइप का हो जाएगा और वो काफ़ी एयर भर भर जाएगी उसके अंदर। तो हम यहाँ पे ले रहे हैं एक कप मैदा और एक चम्मच Baking पाउडर और दो चम्मच मैंने यहाँ पे लिया है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालना कंपलसरी नहीं है, आपके पास हो तो आप डाल दीजिए। अब इन सबको अच्छे से स्टीव कर लेंगे, मतलब छान लेंगे और इन सभी को एक योग में अच्छे, एक योग और बटर का जो मिक्सचर है उसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। धीरे धीरे करके हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है वन फोर्थ कप जो है Orange जूस। अगर आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है। और आप Orange का वो भी मिक्स कर सकते हैं इसमें फ्लेवर। अब हम जो है एक वाइट का जो हमने मिक्सचर बना के रखा हुआ था उसको हम धीरे धीरे इसमें मिक्स कर देंगे। तो एक बार में उसको भी मैंने नहीं डाला, दो पार्ट में करके डाला है। अच्छे से उसको बीट करना। अभी पहले तो मैंने हाथों से उसको मिक्स कर लिया था, उसके बाद में हम इसे बीटर से भी मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मैं फटाफट से इसको मिक्स कर लेती हूँ। मिक्सिंग में बड़ा टाइम लगता है। अब ये जो इसमें थोड़े से लम्ब्स जैसे दिख रहे थे मुझको, तो मैंने इसको बीटर से इसको बीट किया है। तो बीटर से बीट करने से क्या होगा, इसका कलर देखना आप और भी चेंज हो जाएगा और ये इसके अंदर जो है बीट करने से इसमें एयर भर जाएगी, जिससे हमारा Cake बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक चम्मच जो है Orange का जो जस्ट होता है ना, ऊपर वाली जो स्किन होती है उसको मैंने लिया है। <clears throat> सॉरी, मेरा गला थोड़ा ख़राब है। तो उसको भी हम इसमें मिक्स करके अच्छे से बीट कर लेंगे। अब यहाँ पे हमारा बैटर जो है बन के तैयार हो चुका है। और बीट करने से क्या होता है, हमारा बैटर काफ़ी फ्लफ़ी बन जाता है। तो यहाँ पे अब मैं Cake टिन तैयार कर रही हूँ। ये मैंने सिक्स इंच का नहीं सेवन इंच का, पता नहीं कितने इंच का है, याद नहीं है अभी मुझे। <laughs> तो ये बैटर Cake टिन लिया है और इसको मैंने बटर पेपर से ग्रीस कर लिया है। अब मैं अपना Cake के जो बैटर है उसको डाल के उसको इवन कर लूँगी ऊपर से नीचे से, उसको थोड़ा सा हम टैप कर लेंगे ताकि उसके अंदर अगर कोई एयर बबल हो तो वो निकल जाए। तो यहाँ पे मैंने अपने भगोने को जो है वो प्रीहीट कर लिया था और फिर उसको बेक कर लिया है। Thirty to thirty five minute उसको बेक होने में लगते हैं। और यहाँ पे हमारा Cake बन के तैयार है। तो यहाँ पे मैंने इसकी तीन स्लाइसेस निकाल ली थी, कट कर ली थी।
तो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी जाली बनी और Cake बहुत सॉफ्ट बना हुआ था। तो यहाँ पे अब मैंने लिया है एक कप अपना जो है whipping cream, non dairy whipping cream लिया है। अब हम इसको, मैं आपको पहले भी बताया था, स्टार्टिंग में हम इसको स्लो स्पीड में बीट करेंगे। उसके बाद में मैंने इसमें डाला था वन वनीला बोल रही हूँ, वनीला ही निकलता है मुँह से, Orange का जो है फ्लेवर डाला है। अब हमारे बैटर में जो है अच्छे से पीक्स आ चुके हैं काफ़ी। <clears throat> तो सॉरी मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, तो मेरे पास में ना Orange कलर बिल्कुल ख़त्म हो चुका था, तो जितना था उसमें <laughs> मैंने पानी डाल के उसको यूज़ कर लिया है और जेल वाला कलर भी नहीं था मेरे पास में, उस दिन ऐसे ही कुछ हुआ। तो यहाँ पे हम लेंगे, अब हम अपने Cake को डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक Cake की लेयर को रख दिया है, उसके बाद में Orange जूस जो होता है उससे मैंने अपने Cake को मॉइस्ट कर लिया है। फिर यहाँ पे हम लगाएंगे क्रीम और ये मैंने लिया है Orange का क्रश। इस क्रश को डालने से ना Cake का जो फ्लेवर होता है वो चार गुना बढ़ जाता है। तो उसको डालेंगे और फिर उसके बाद में अपनी लेयर को अब सेकंड लेयर रखेंगे इसके ऊपर। फिर वही करना है, प्रोसेस दोहराना है। उसके बाद में मैंने फिर से Orange जूस लिया है, उससे उसको आप अगर आपके पास में Orange जूस नहीं हो तो आप नॉर्मल शक्कर और पानी के मिक्सचर से भी उसको मॉइस्ट कर सकते हैं, ऐसा कुछ कंपलसरी नहीं है। उसमें आप Orange एसेंस मिला देंगे तो काफ़ी अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। पर मेरे पास था, मैं लेकर आई थी स्पेशली, इसलिए मैंने डाल दिया, पर आपके पास नहीं हो तो चलेगा। तो फिर वही लेयर को रखेंगे, क्रीम लगाएंगे, फिर उसके बाद में Orange का क्रश डालेंगे, फिर उसको ऐसे इवन कर देंगे। Orange crush से बहुत अच्छा टेस्ट आता है Orange का। अगर आपके पास में Orange जेस्ट हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं थोड़ा सा, क्योंकि वो थोड़ा कड़वा होता है, तो अगर आपने ज़्यादा डाला तो उससे टेस्ट कड़वा भी हो सकता है, याद रखना। तो इसी तरीके से तीसरी लेयर भी मैंने रख दी है। अब उसके बाद में हमें करनी है क्रम कोटिंग। तो जितने भी खाली गैप्स मुझे दिखेंगे उसमें मैं ये अपना क्रीम जो है उसको लगा के अच्छे से फिल कर लूँगी। और फिर उसके बाद में ये मैंने पूरा इसको फिल कर दिया है। तो अब क्या करना है हमें, अब हम स्पैचुला लेंगे और इस स्पैचुला से अपनी क्रीम को एक जैसा करेंगे। भाई अपने से जितनी हो सकेगी कोशिश उतना एक जैसा करने की कोशिश करेंगे, नहीं होगा तो चलता है, अभी बिगनर्स हैं, अगर बिगनर्स हैं तो थोड़ा मुश्किल ही होता है। अगर घर के लिए बना रहे हो तो ठीक है, अगर अगर आप सेल करते हो तो, तो इवन करना लगता है कि हाँ इवन होना चाहिए, बट मैं तो घर के लिए ही बना रही हूँ। तो मैंने फिर भी कोशिश करी और काफ़ी हद तक मैं सक्सेसफुल रही भी हूँ, पहले से तो मैं काफ़ी <laughs> अच्छा करने लगी। तो यहाँ पे मैंने क्या किया था, Orange कलर का थोड़ा सा जो बचा था उसको मैंने पन्नी में लगा दिया, मतलब जो होते ना क्या बोलते हैं इसमें लगा के उसको डार्क करने की कोशिश की। और अब मैं यहाँ पे बना रही हूँ एक बॉर्डर। मतलब अनफॉर्चुनेटली मेरे पास में उस दिन Orange कलर बिल्कुल भी नहीं था और जो था मैंने बिल्कुल बड़ी मुश्किल में उसको यूज़ किया और Cake बनाने के लिए निकाल चुकी थी। तो मैंने कहा नहीं अब तो भाई कुछ भी हो जाए बना के ही रहूँगी। तो यहाँ पे मैं इसको स्टार नोज़ल मैंने लिया है, छोटा वाला स्टार नोज़ल, मीडियम साइज़ का स्टार नोज़ल लिया है मैंने, उससे यहाँ पे मैंने बना दी है बॉर्डर। और फिर वही बॉर्डर मैंने ऊपर भी बना दी थी सेम। क्रीम भी बहुत ज़्यादा नहीं था मेरे पास में। तो यहाँ पे अब मैं मैं ना कैमरे की सेटिंग थोड़ी सी ऐसी हो जाती है, बट यहाँ पे मैं एक फ्लावर बनाने की कोशिश कर रही हूँ। तो ये फ्लावर छोटा सा बनाया है, बीच सेंटर में मैंने बनाया है इसको, आप देख सकते हैं।
तो बीच में सेंटर में मैंने क्या किया था, मेरे गार्डन में एक छोटा सा फ्लावर रखा हुआ था तो मैंने उसको सेंटर में रख दिया। अब मेरे पास में थोड़ा सा क्रीम बच गया था, मैंने कहा क्या करूँ, मैंने कहा चलो थोड़े से स्टार नोजल से इस तरीके से मैंने एक छोटे छोटे वाले रोजेट बना दिए और साइड में भी मैंने इस तरीके से बना दिए रोजेट, मतलब स्टार्स। तो मुझे जैसा लगा डिज़ाइन मैंने, आप अपनी पसंद से बना सकते हैं, मैंने अपनी पसंद से बना दिया या फिर जो अवेलेबल हो उसे बना दिए। और अब Orange Cake है तो थोड़ा सा Orange से तो डेकोरेट करना बनता है, वरना पता कैसे चलेगा कि Orange Cake है। तो यहाँ पे मेरे पास में घर में एक पत्तियाँ थी तो मैंने तो वही लगा दी, क्योंकि अब मैंने सोचा क्रीम ख़त्म हो चुका था। तो आप लोगों को कैसा लगा मेरा ये Cake मुझे ज़रूर बताइएगा। ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा and please follow for more. Bye bye.